क्या आप एक Organization और Methods Analyst हैं और आप Australia में काम करने, रहने या Study करने के एचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए हैं। इस वीडियो में, हम आपको Australia में Organization और Methods Analyst के Career Scope और Profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लेक करें। में Methods Analyst के लिए उप्योगतून इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहां Organization और Methods Analyst को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं। हम Organization और Methods Analyst के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यून्तम एजुकेशन और एक्स्पिरियन्स की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल, लेवल, लाइसेंस और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं। हम Organization और Methods Analyst के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्या आयू वर्ग पर भी चर्चा करेंगे। Current Job Openings, पिछले 5 सालों का Analysis, Future Expectations और Career Scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम Organization और Methods Analyst के औसतन सापताहिक वाकावाज और Wage Rate या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में हम आपको अलग-अलग Visa Options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, Permanent Residency पाने और इस प्रोफाइल पर Australia में पढ़ाई करने के Visa Options। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंग तक हमारे साथ बने रहे। अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके Profile Description पे। ऑस्ट्रेलिया में हर विवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुलजा हुआ प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन बनाया गया है जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस Code को Australia-New Zealand Standard Classification of Occupation यह ANZSCO Code कहा जाता है। यह ANZSCO Code आपको किसी भी प्रफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉब रोल के बारे में जानकारी देता है। Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS-IN Codes के रिचता है। और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर Evaluate और Revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO Profile Definition के बारे में जानते हैं। Organization और Methods Analyst के Profile का ANZSCO Code 224712 है। ABS के Original Content की Authenticity को बरकरार रखने के लिए, Profile Description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ English भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी Originality और Integrity बनी रहे। Organization और Methods Analyst Studies Organizational Structures, Methods, Systems and Procedures Australia में ऐसे बहुत से Industry Sectors हैं जहाँ आपके Profile के Candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं। आईए एक बार कुछ जरूरी Job Sectors और Industries पर नजर डालते हैं। Organization और Methods Analyst के Profile पर काम करने वाले ज्यादातर Candidates मुख्या रूप से Professional, Scientific और Technical Services, Financial और Insurance Services और Information Media और Telecommunications में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक Organization और Methods Analyst के Profile पर काम करने के लिए आपके पास Bachelor Degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और Organization और Methods Analyst का Skill Level एक है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रुप के Job Level में Bachelor Degree और Higher Qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगहा पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित Experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की जरूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो आपको Migration Skills Assessment की जरूरत रहती है। जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरूरत की जाती है। हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Criteria और Experience की अलग-अलग जरूरते होती हैं। अगर आप Organization और Methods Analyst के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष Experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirements सिर्फ Skill Assessment के लिए मान्य है, परंतु Employees की जॉब के लिए Experience Requirements इससे अलग हो सकती है। आइए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के लेटिस्ट सर्वे के हिसाब से आपके प्रोफाइल पर जॉब करने वाले लोगों का में एज ग्रूप 35 से 44 वर्ष है और औसतन आयू 41 साल है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके प्रोफाइल में पूरुश तथा महिलाओं की जैन्डर रेशियो पर नजर डालते हैं। ओगनाइजेशन और मेथद्स अनिलिस्ट में महिलाओं का 38.7 प्रतिशत हिस्सा है। ऑस्ट्रेलिया में ज्यादातर प्रोफाइल में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर स्किल्ड वरकर्स फुल टाइम या पार्ट टाइम बेसिस पर काम करते हैं। फुल टाइम या पार्ट टाइम काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके प्रोफाइल की बात करें तो ओगनाइजेशन और मेथद्स अनिलिस्ट के प्रोफाइल के 38.7 लोग फुल टाइम काम करते हैं। इस फील्ड में फुल टाइम काम करने वालों के लिए हफते में एवरेज काम करने का टाइम 40.3 घंटे हैं। जोब ओपनिंग्स की गिंती, कम्पनी टर्नोवर और एम्पलॉइमेंट ग्रोथ के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से इस फील्ड में एक्सपैक्टिड जोब ओपनिंग्स 25,000 एक से 50,000 के बीच हैं। Organization और Methods Analyst के केस में यह गिंती औसत सत्र से उपर पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी व्रिद्धी दर प्राप्ट कर सकता है। Australia में कुछ ऐसे काम है जहां Applicants को अपने प्रोफाइल से जुड़े Licensing Body से License तथा Registration लेने की ज़रूरत होती है। अगर हम Organization और Methods Analyst के Profile की बात करें तो इस Profile के लिए हमें License तथा Registration की कुछ केस में ज़रूरत नहीं है। अब हम सबसे महत्वपून Factor Average Weekly Earning को स्टड़ी करेंगे। Australia में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है। ABS के हालिया सवे के मुताबिक, Organization और Methods Analyst का ओसतन सापताहिक वेतन, Tax Deduction से पहले 1652 AUD है, जिसमें से आपके Salary Slab के अनुसार Tax की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application फाइल करना चाहते हैं तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Skill Assessment है। इसके अलावा कुछ केसे में, जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आमतोर पर Migration Skill Assessment के पॉजिटिव रिजल्ट की जरूरत होती है। Australia में विभिन Profile Categories के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं, Organization और Methods Analyst के लिए Migration Skill Assessment, Vocational Education and Training Assessment Services, VETASESS के द्वारा की जाती है। अगले सेक्शन में हम Australia में जॉब के लिए अपलाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टेप्स के बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे, यहां आप अपने Profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा Options को देख सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सबस्क्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। क्रिप्या अभी इस चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वर्ष के आंद तक 50,000 सबस्क्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें। हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के PR प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं। जरूरी स्टेप्स शामिल होते हैं जैसे कि आउस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम बनाना, कवर लेटर तैयार करना, उच्छे जॉब पॉटल खोजना, अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अपलाई करना तथा ओनलाइन ओफलाइन अपना बायोडिटा तथा रिज्यूम तैयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि आउस्ट्रेलियन इंप्लॉयर वास्तव में आपसे क्या एक्सपैक करता है। एक अच्छी तरह से तैयार किया गया रिज्यूम रिक्रूटर का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीद्वारों से श्रेश्ट दिखा सकता है। अस्ट्रेलिया सरकार ने जॉब एक्टिव नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्वव्यापी सेवा दी है। अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरीए जो बैक्टिव, Employers और Jobs ढूंडने वाले दोनों की मदद करता है। बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है। इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना CV भी साज़ा कर सकते हैं, जिससे आप Direct Employers और Employment Agency के हमारे Valuable Network को आपके लिए उप्यूकत अवसर खोजने के लिए हमारी टीम से मदद ले सकते हैं। Adzuna, Career One, Career Jet और Indeed Australia, Australia में आउनलाइन नौकरी खोजने के लिए कुछ दूसरे पसंदीदा नाम है। इसके इलावा टॉप 15 जॉब पोर्टल्स की एक डिटेल्ड लिस्ट भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए Australia में सबसे सूटबल इंप्लॉइमेंट का अवसर पाने के लिए ऑनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं। अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्ध visa subclasses के बारे में संक्षेप में जानेगे। Australia में बहुत से pathway programs और visa subclasses हैं जिनके जरिये एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है। इन visa subclasses को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो हैं Skilled Migration Visors, subclasses 189 यो की permanent residency पाने की direct subclass है। State या regional nomination visas, subclasses 190 और 491 यो state nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं। Permanent Residence, skilled regional visa subclasses 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं। Employer Sponsored Visors, subclasses 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी sponsorship या nomination के थुरू PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं। Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visors, subclasses 188 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में invest करके या फिर किसी innovative idea, यो की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं। कुछ specific targeted sectors के लिए Global Talent Visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है। इनमें से ज्यादातर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं। हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं। तो अगर आप देखना चाहते हैं कि organization और methods analyst के profile के लिए कौन से visa subclasses खुले हैं। तो आप description में दिये गए link पर click करें। आप organization और methods analyst के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं। जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Organization और methods analyst है। इस सीरीज में आपको organization और methods analyst के लिए permanent residency फाइल करने की step by step जानकारी मिलेगी। वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में study और settle होने के लिए उपलब्ध visa विकल्प और visa subcategories हैं। तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं। अगर आप एक student हैं और organization और methods analyst बनना चाहते हैं तो Australia पढ़ाई और settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है। एक student सबक्लास 500 के तहट अपना study visa फाइल कर सकता है। हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सबक्लास 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है। जिसे post study work visa कहा जाता है। अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं। तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिये गए link पर click करके expert advice ले सकते हैं। इस वीडियो के लिए हमारी team ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है। अगर अब तक की वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी team को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपया हमारी channel को subscribe करें और bell icon को दबाएं। साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें। अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं, तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं। हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे। इस expert session से आपको हर मुम्किन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी। हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चा ही बताएंगे। So, अगर आप तसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी description में दिये गए booking link पर क्लिक करें और अपना expert session रिजर्व करें। हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं। आप हमारे immigration में माहर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं। हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं। इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं, तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूणने में आपकी मदद कर सकते हैं। अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं, तो description में दिये link पर क्लिक करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें। अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें, और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें। दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले। हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।